अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the channel Fashioneer. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में ये सूट जो आप देख रहे हैं बच्ची का स्टिच किया हुआ, इसी की कटिंग और स्टिचिंग करूंगी मैं आपके सामने इस वीडियो में। ये चार साल की बच्ची का सूट है, कुर्ता स्टाइल ये सूट सिला हुआ है। आप देख रहे हैं ये कितना प्यारा लग रहा है। इसके ऊपर ये गोटा पट्टी मैंने लगाई है, तो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये आपके सामने है ईद पे पहनने के लिए बच्ची का बहुत प्यारा सूट है। ये कपड़ा है मेरे पास और ये पट्टी है गोटे की और ये छोटी डोरी, ये दोनों को इस्तेमाल करके इस सूट को स्टिचिंग करूँगी मैं। ये कपड़ा है, सबसे पहले मैं इसकी जो शर्ट है वो उतार लूँगी। चार साल की बच्ची का सूट है, इसकी शर्ट जो है वो इसी तरीके से ये जितना अर्ज़ है कपड़े का बन जाएगी, बल्कि ये इसके साथ से उतारना पड़ेगा। इसकी लंबाई मुझे तेईस इंच तैयार चाहिए तो दो इंच का मार्जिन छोड़ के पच्चीस इंच पे मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। पच्चीस इंच जो है वो इसको पैमाइश करके मैंने इसको काट लिया। अब मैं इसका फ्रंट और बैक का जो साइड है वो उतार लूँगी। चौड़ाई मुझे इसकी सोलह इंच तैयार चाहिए तो सत्रह इंच रखूँगी मैं, एक इंच का मार्जिन छोड़ के। एक इंच दोनों साइड से ये चला जाएगा स्टिचिंग में और बाकी जो सोलह इंच है वो तैयार रह जाएगा। इसको मैंने इस तरह से फ़ोल्ड कर लिया और फ्रंट और बैक को अलग अलग कर लिया। इसकी अब मैं कटिंग करूँगी। इसका तीरा मुझे ग्यारह इंच तैयार चाहिए तो मैं छः इंच पे निशान लगाऊंगी, यानी बारह इंच पे एक इंच का मार्जिन छोड़ के। कंधे की कटिंग नीचे की तरफ साढ़े पाँच इंच। चार साल की बच्ची का ये कुर्ता है, इसकी साढ़े पाँच इंच से छः इंच तक कटिंग काफ़ी होती है। यहाँ से मुझे ये चौदह इंच तैयार चाहिए तो मैं साढ़े सात पे इसका निशान लगाऊंगी, एक इंच का मार्जिन छोड़ के। हाफ़ इंच ऊपर से तीरे की कटिंग का निशान लगा लिया मैंने। कमर से मैं इसका, कमर पे मैंने इसका निशान लगाया तेरह इंच पे। ये छोटा कुर्ता है, इसकी जो कमर है वो कंधे की कटिंग से नीचे की तरफ पाँच इंच पे बन जाएगी। हिप से मैंने इसको पंद्रह इंच रखा तो सोलह इंच पे मैंने इसका निशान लगाया, एक इंच का मार्जिन छोड़ के। अब इस, इस तरह से इसको कटिंग कर लूँगी। बहुत ही आसान कटिंग है और बहुत प्यारा लगता है सूट ये स्टिच होके इस तरह से। ये मैंने इसको कटिंग कर लिया। अब इसकी मैं गले की मैं जो निशान है वो लगाऊंगी। ऊपर से दो इंच खुला और नीचे की तरफ ढाई इंच। इसको मैंने इस तरह से शेप दे ली। फ्रंट और बैक का गला जो है वो अलग अलग कटिंग कर लूँगी। बैक साइड से गला जो है वो कम कटेगा। ऊपर से ये खुला दो इंच और नीचे की तरफ सवा इंच से सवा से डेढ़ इंच तक इसको कटिंग करूँगी मैं। ये इसको गले को कटिंग कर लिया। फ्रंट और बैक को अलग अलग पकड़ के कुर्ता हमारा कटिंग हो चुका। अब मैं इसके बाजुओं की कटिंग कर लूँगी। बाजू मुझे इसके तेरह इंच तैयार चाहिए, एक इंच का मार्जिन छोड़ के चौदह इंच पे मैं इनको कटिंग कर लूँगी।
यहाँ से मैं इसको उतार लूँगी। कंधा इसका खुला काफ़ी लग रहा है कपड़े का तो मैं इसके साथ से कुछ कपड़ा उतार के तो कंधा जो है वो पूरा कर लूँगी। कंधा मुझे इसका छः इंच तैयार चाहिए तो मैंने इसको साढ़े छः इंच रखा। इस तरह से एक इंच का, हाफ़ इंच का मार्जिन छोड़ के डबल कपड़े को बाजू इसके आगे से खुले रखने हैं, इसलिए मैं आगे से बाजू की ज़्यादा कटिंग नहीं करूँगी। हाफ़ इंच तकरीबन उतारूँगी, बाकी उसी तरह से रहने दूँगी। ये कुर्ता हमारा कटिंग हो चुका। अब मैं इसकी शलवार की कटिंग कर लूँगी। शलवार मुझे इसकी तेईस इंच तैयार चाहिए। बेल्ट वाली शलवार कटिंग करनी है मैंने। चार इंच का बेल्ट बेल्ट छोड़ के, चार इंच बेल्ट की पैमाइश छोड़ के बाकी उन्नीस इंच ये कटिंग करूँगी। एक इंच का मार्जिन छोड़ा मैंने, बीस इंच ये कपड़ा मैंने उतार लिया। इस तरह से इसका जो घेर है वो कम लग रहा है तो मैं इसके साथ जॉइंट लगा लूँगी तकरीबन तीन इंच तक। बारह इंच इसका जो घेर है शलवार का वो रखूँगी खुला। ये कपड़ा मैंने उतार लिया इस तरह से, इसको डबल करके तो इसके अंदर शलवार के जॉइंट लगा लूँगी। अगर इस तरह से बहुत ही आसान जो कटिंग है वो आपके सामने है, बिल्कुल इसी तरीके से आप भी इसको सूट को कटिंग करके तो स्टिच कर सकते हैं। ये देखें, इसको मैं इस तरह से इसके साथ रखूँगी और ऊपर मैंने इसके चूँकि बेल्ट लगाना है शलवार के, इसलिए मैं ये देखें चार इंच बेल्ट मैंने लगाना है तो बेल्ट में सबसे पहले इसका जो बेल्ट है वो कटिंग कर लूँगी। दो इंच का मार्जिन छोड़ा ऊपर से फोल्डिंग के लिए और साढ़े चार इंच नीचे की तरफ रखा मैंने इसको, यानी टोटल साढ़े छः इंच ये बेल्ट जो है वो लंबाई में रखूँगी जो तैयार होके दो इंच ऊपर से इसका राउंड होल जो है वो फोल्ड हो जाएगा और हाफ इंच जो है वो नीचे से चला जाएगा स्टिचिंग में, तो बाकी तैयार जो है वो चार इंच रह जाएगा। इस तरह से इसको साथ रख के मैं इसकी पैमाइश कर लूँगी म्यानी की। म्यानी मुझे इसकी नौ इंच तैयार चाहिए तो साढ़े नौ पे मैं रखूँगी, नीचे से पाँचे की पट्टी फोल्ड करके तो फिर मैं इसको इसको कटिंग कर लूँगी। पाँचा मुझे इसका छः इंच तैयार चाहिए तो साढ़े छः इंच पे रख के मैं इसको फोल्ड कर लूँगी इस तरीके से। ऊपर से म्यानी का कट लगा लिया था मैंने, तो इस तरह से मैं इनको पट्टियों को फोल्ड करके तो शलवार को कटिंग कर लूँगी। बहुत ही आसान तरीके से इस तरह से आप कटिंग कर सकते हैं शलवार की। ये आप देख रहे हैं, ये बेल्ट वाली शलवार कटिंग की है मैंने। इस तरह से मैं इसको ऊपर इसके बेल्ट जोड़ लूँगी। अब हम इसकी जो है स्टिचिंग करूँगी मैं। सबसे पहले इसका ये गले की पट्टी मैंने जोड़ ली फ्रंट साइड पे। इसके ऊपर जो पट्टी गोटा पट्टी है वो मैंने लगानी है, इसकी छोटी सी आगे बनाऊंगी पट्टी गले की।
नेक पट्टी जिसको हम कहते हैं, यहाँ से मैं सबसे पहले इसके अंदर वाली साइड पे सिलाई लगा लूँगी इसको पट्टी को, पट्टी के ऊपर। यहाँ पे मैंने निशान लगा लिया था, ये तकरीबन सात इंच मैं इसको सात इंच पे फोल्ड करके इस तरह से कोना बना लूँगी। इसके दोनों साइड से जो कोने हैं वो बराबर कर लूँगी और ऊपर सिलाई लगा दूँगी। बाहर वाली सिलाई इसकी लगाते हुए मैं इसके नीचे वो छोटी डोरी जो है वो इसके किनारे के नीचे रख के तो सिलाई लगाऊंगी। इस बात का ख्याल रखना है कि जब आपने ये सिलाई लगानी है तो आपने इसके दोनों जो कोने फोल्ड किए हैं वो बराबर कर लेने हैं, उनमें फ़र्क ना आए। ये देखें, ये पट्टी हमारी गले की एक साइड से मैंने अंदर वाली साइड से इसको सिलाई लगा लिया। बाहर वाली सिलाई, ये सिलाई लगाते हुए इसके नीचे ये जो डोरी है बारीक सी, वो मैं इसके नीचे दे दूँगी। इस तरह से बहुत ही खूबसूरत लगती है ये लग के आपने देखा स्टिच किए हुए कुर्ते में। इस तरीके से मैं इसके नीचे देते हुए इसके जो बाहर वाली सिलाई है पट्टी की वो लगा लूँगी। ये देखें इस तरह से बहुत ही आसान जो स्टिचिंग है वो आपके सामने मैं कर रही हूँ। इसी तरीके से आप भी कुर्ता जो है वो बच्चों, बच्चियों का ये कुर्ता आप अगर बड़े साइज़ में स्टिच करना चाहें तो भी इसी तरीके से, इसी स्टाइल में अगर कुर्ता आप स्टिच करेंगे तो बड़ा कुर्ता भी जो है वो बहुत प्यारा लगेगा स्टिच होके। ये गले की हमारी जो नेक पट्टी है वो मुकम्मल हो चुकी। अब मैं इसके जो साइड पे मैंने क्रीज़ बना ली थी, तय बना ली थी, जहाँ पे मैं इसके पट्टियाँ लगाऊंगी ऊपर। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह मैंने गले की पट्टी बनाई है, इसके किनारे के नीचे ये छोटी डोरी जो है वो देते हुए मैं इसको स्टिच कर लूँगी। इसका किनारा बाहर की तरफ से कितना अच्छा लग रहा है, ये देखें, ये पट्टी मैंने लगा ली कुर्ते पे। इसी तरीके से मैं दो पट्टियाँ आगे और दो बैक साइड पे इसको लगा लूँगी ये गोटे की। ये देखें, ये गोटे से, गोटी से बनी हुई ये पट्टी है ब्लू कलर की, बहुत ही अच्छी लग रही है। इसके बिल्कुल इसी तरीके से मैं ये दो पट्टियाँ फ्रंट साइड पे और दो बैक साइड पे स्टिच कर लूँगी। ये पट्टियाँ मैं स्टिच कर चुकी हूँ। अब मैं जो बैक साइड का गला है वो उस पर मैंने ये छोटा सा कट लगाया था, इस पर मैं कपड़ा ऊपर रख के तो इसको अंदर की तरफ मोड़ दूँगी। ये कपड़ा स्टिच करते हुए इसके अंदर दो लुप्स दे लूँगी पीछे से बटन टेक बनाने के लिए। ये देखें, ये मैंने लुप्स जो हैं वो अंदर स्टिच कर लिए। अब इसको कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करके तो तुरपाई कर लूँगी। कंधे इसके स्टिच करूँगी मैं अब।
बहुत ही आसान कटिंग है और बहुत ही आसान स्टिचिंग है सूट की। और कितना अच्छा ये लग रहा है ये आपने देखा स्टिच किए हुए सूट में, वीडियो के एंड पे भी आप देखेंगे ये कितना प्यारा लग रहा है। ये देखें, कंधे की स्टिचिंग के बाद मैं इसके बैक साइड पे जो तीरा है वो स्टिच कर लूँगी। ये रेब पट्टी कटी हुई है, इसको मैं इस तरह से सीधी साइड पे रख के तो स्टिच करूँगी और फिर इसको अंदर की तरफ मोल्ड फोल्ड करके तो तरपाई कर लूँगी। ये पट्टी तीरे की लग चुकी, ये देखें, इसको इस तरीके से मैं अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए तो यूँ तरपाई कर लूँगी। इसके जो बाजू हैं अब वो स्टिच करूँगी साथ। बाजुओं के आगे भी मैंने पट्टी जो है वो जोड़ ली थी, जिस तरह मैंने फ्रंट साइड पे दो पट्टियाँ जोड़ी बिल्कुल उसी तरीके से बाजू के फ्रंट पे मैंने जो पट्टी है वो जोड़ ली थी, छोटी डोरी दोनों साइड्स पे दे के बाजू जोड़ लिए मैंने। ये देखें, अभी मैं इसके साइड की सिलाई लगा लूँगी। बाजू मुझे आगे से चार इंच खुले चाहिए तो चार इंच पे रख के तो मैं इसकी स्टिचिंग कर लूँगी। ये देखें आप, इसकी साइड वाली सिलाई लगाने के बाद मैं इसके जो दामन पे और चाक पे पट्टी लगाऊंगी ब्लू कलर की। जिस कलर की ये गोटा पट्टी है उसी कलर की पट्टी जो है वो अंदर की तरफ फोल्ड करूंगी मैं लगा के, जिसको फैशन पट्टी कहते हैं। ये देखें, ये सिलाई में लगा चुकी। ये अब मैं इसको उल्टी कमीज़ को ही रख के तो इस तरीके से एक साइड को पीछे करते हुए, ये पट्टी है मेरे पास ब्लू कलर की, इसको मैं इस तरह से किनारे से फोल्ड करके तो रखूँगी। जहाँ तक मैंने चाक की सिलाई लगाई है उससे तकरीबन एक इंच ऊपर मैं इस पट्टी को रखूँगी, एक इंच ऊपर से शुरू करूँगी और इस तरीके से मैं इसको स्टिच कर लूँगी। ये देखें आप, नीचे आके कोने पे बिल्कुल नीचे से हाफ इंच का जो मार्जिन है वो छोड़ते हुए मैं इसको स्टिच कर लूँगी। ये पट्टी जो है ये मैं स्टिच कर, कर चुकी। अब मैं इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके मैंने प्रेस की मदद से इसको बिठा लिया। अब मैं इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके तो सिलाई लगा लूँगी। एक इंच चौड़ी पट्टी जो है तकरीबन ये रखूँगी मैं। इस तरीके से मैं इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो स्टिच कर लूँगी। ये देखें कितनी अच्छी ये पट्टी लग रही है इसके ऊपर लगी हुई। ये अंदर की तरफ मैंने सारी पट्टी जो है वो फोल्ड कर दी है, बाहर की तरफ इसको मैंने नहीं निकाला। कोना बिल्कुल उसी तरीके से बनाऊंगी। ये देखें, ये सूट स्टिच किया हुआ आपके सामने है। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है अगर शलवार की जो कटिंग है स्टिचिंग है वो भी दिखाती तो। अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
और कमेंट करें ज़रूर। अगर कोई भी कहीं से भी समझ नहीं आ रही तो मैं दोबारा जो वीडियो है वो अपलोड कर दूँगी। शलवार की अगर स्टिचिंग किसी को समझ नहीं आ रही तो वो भी कर दूँगी। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।